नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं भाग्या और मैं हूँ आपके साथ शैलेंदर पांडे बात करेंगे 7 अक्टूबर 2022 दिन शुक्रवार के दैनिक राशी फलकी और शुरुआत सबसे पहले करेंगे मेश राशी के साथ मेश राशी धन लाब के बड़े अच्छे योग आपके लिए आज बने हुए हैं हालाकि आज के दिन में आपकी व्यस्तता भी बड़ी रहेगी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी दिन की सबसे अच्छी बात यह है कि आज आपका स्वास्थ अच्छा बना रहेगा यानि दिन व्यस्ततो है लेकिन फाइदे मंद भी दिखाई दे रहा है किसी निर्धन को अगर आप थोड़े से धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा शुब होगा व्रिशब राशी उपहार सम्मान का लाभ मिलता दिखाई दे रहा है और जीवन साथी के साथ आपका तालमेल मधुर होगा जीवन साथी के साथ प्रेम आपका बढ़ेगा मन की जो तमाम चिंताएं थी वो भी आज के दिन आपकी दूर होती हुई दिखाई दे रही है अगर आप चाहते हैं कि आपका दिन और भी शुब हो और भी बेहतर हो तो खाने पीने की वस्तु का दान करें आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा मिठुन दाशी, कर्ज की तमाम समस्याएं जिन समस्याओं से आप परेशान थे वो कर्ज की तमाम समस्याएं आपकी हल होंगी थोड़ा प्रयास करेंगे तो रुके हुए काम भी आपके पूरे होंगे इस समय आपके लिए यात्रा के योग बन रहे हैं और ये यात्रा आपके लिए लाबकारी रहेगी मा लक्षमी की उपासना अगर आज के दिन आप कर लें थोड़ा समय निकाल करके तो दिन आपका और भी ज़्यादा शुब होगा करकराशी बे वज़ा का तनाव आपको परिशान कर सकता है और इस तनाव की वज़े से आपकी सेहत बिगर सकती है इसलिए तनाव का और स्वास्ति का ध्यान दखियेगा किसी मित्र की सहायता से, किसी मित्र की सलाह से इस समय आपको लाब होगा तो सलाह मांगने में बिलकुल परिशान मत हुईएगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आज सफेद मिठाई का आप दान करने तो आपका दिन बेहतर होगा, दिन की मुश्किलें कम होगी सिंग राशी, नया काम इस समय आपका शुरू हो सकता है, ये संभावना आपके लिए बन रही है और इस समय आपके लिए धन लाब के योग भी बनते हुए दिखाई दे रही है सरदी जुकाम की समस्याएं आपको परिशान कर सकती हैं, उसका थोड़ा ध्यान रखियेगा, तबियत बहुत अच्छी नहीं दिख रही है किसी निर्धन को अगर आप थोड़े से धन का दान कर दें, तो आपके दिन की मुश्किलें बहुत हट तक कम हो जाएंगे कन्याराशी, करियर की तमाम बाधाएं दूर होती दिखाई दे रही है और इस समय आपकी दोड़ भाग भी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है अगर आज आप कोशिश करके देखें, तो आपके बहुत सारे रुके हुए काम आज पूरे हो सकते हैं इसलिए आज आप प्रियास करके जरूर देखिएगा माल लक्षमी की अगर आप उपासना करें, तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा तुलाराशी, नौकरी में परिवर्तन के योग आपके लिए बन रहे हैं और परिवर्तन आपके लिए फाइदे मंद है इस समय परिवर्तन से और वैसे भी आपको आर्थिक फाइदा फाइनिंशियल लाब होता हुआ दिखाई दे रहा है आज अपने स्वास्ते का बहुत ध्यान लखिएगा क्योंकि आज आपकी सेहत में दिक्कतें हो सकती है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर थोड़े से धन का दान कर दे तो आपके लिए दिन और भी शुब होगा विश्चिक राशी जीवन में बड़े सारे परिवर्तन होते दिखाई दे रहे हैं और ये परिवर्तन आपके लिए फाइदे मंद रहने वाले हैं स्वास्त की थोड़ी बहुत समस्या आपको परिशान कर सकती है उसका ध्यान इस समय बनाए रखिएगा किसी बड़े किस सहयोग से आपको लाब होता दिख रहा है इसलिए बड़ों की सहायता मांगने में बिलकुल हिचक मत करिएगा सफेद मिठाई का अगर आज आप धान करने तो आपका दिन बहुत हट तक पेहतर होगा धनुराशी छोटी यात्रा के योग आपके लिए बने हुए हैं किसी छोटी लाबदायक यात्रा पर आप जा सकते हैं करियर में इस समय कुछ बदलाव भी आपका होता हुआ दिख रहा है और धन लाब के बड़े अच्छे योग आपके लिए बने हुए हैं यानि दिन कुल मिलाके आपका बेहतर दिखाई दे रहा है किसी निर्धन को अगर थोड़े से धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा मकर राशी रुके हुए बहुत सारे काम आज आपके पूरे होंगे आज प्रयास करके देखिए अपने रुके हुए काम निप्टा लीजिए वैवाहिक जीवन में आपके सुधार होता दिखाई दे रहा है और सबसे बहतर बात ये है कि आज आपकी मानसिक चंताएं दूर होंगी अगर किसी निर्धन व्यक्ति को खाने पीने की वस्तुकाब दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा कुम्भराशी मीन राशी संतान को लेकर थोड़ी चिंताएं इस समय मन में रह सकती है पैसे जरूर आएंगे लेकिन धन के खर्चों से थोड़ी परिशानी हो सकती है महत्तोपूर काम अभी एक दो दिन के लिए अगर आप टाल दें तो जादा बेहतर होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर सफेद मिठाई का दान कर दें तो आपके दिन के मुश्किलें हल हो जाएंगे ये तो रहा बारह राशी के लोगों के लिए आज का दैनिक राशी फल अब जान लेते हैं क्या है आज का उपाए आज संध्या काल में मा लक्षमी की उपासना जरूर करियेगा थोड़ा समय निकाल करके सुर्यास्त के बाद मा लक्षमी को गुलाबी पुष्प विशेश रूप से गुलाब का फूलर पित करियेगा और प्राथना करियेगा ऐसा करने से आपके धन की स्थिती में निश्चित रूप से सुधार होगा तो आज के लिए आपका दिन शुब हो, मंगल मैं हो, इसी कामना के साथ मुझे दीजिये इजाजर देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए आज तक नमस्कार